स्वागत है आपका bnewsnation में। मैं हूं आबिद हुसैन शेख, आपके सामने कोविड-19 मीडिया बुलेटिन के साथ। आइए देखते हैं आज क्या है राज्य में कोविड-19 की अपडेट। आज राज्य में 8,852 नए मामले। अब कुल राज्य में पीड़ितों की तादाद पहुंची है 3,35,928 को। 7,101 लोग हुए हैं आज एक ही दिन में डिस्चार्ज। 2,42,229 को पहुंची है अब राज्य में सेहतयाब होने वालों की तादाद। एक्टिव केसेस हैं 88,091। आज एक ही दिन में 106 लोगों के मरने से 5,589 को पहुंची है राज्य में अब कोरोना से मरने वालों की तादाद। आइए देखते हैं जिलों में क्या है आज कोविड-19 के आंकड़े। आज बेंगलुरु सिटी में 2,821, बागलकोट में 132, बल्लारी में 428, बेलगाम में 357, बेंगलुरु ग्रामीण में 55, बीदर में 73, चामराजनगर में 54, चिकबल्लापुर में 127, चिकमंगलुरु में 207, चित्रदुर्ग में 95, दक्षिण कन्नड़ में 334, दावनगेरे में 373, धारवाड़ में 300, गदग में 196, हासन में 268, हावेरी में 105, गुलबर्गा में 199, कोडगु में 65, कोलार में 82, कोप्पड़ में 240, मंडिया में 179, मैसूरू में 734, रायचूरू में 147, रामनगर में 114, शिमोगा में 292, तुमकुरु में 314, उडुपी में 254, उत्तर कन्नड़ में 113, bijapur में 127, यादगीर में 67 पॉजिटिव मामले आज सामने आए हैं। बात bijapur की, आज bijapur में 127 नए मामले। अब कुल जिले में पीड़ितों की तादाद पहुंची है 6,590 को। आज 196 लोगों को डिस्चार्ज किया गया है, जिससे जिले में 5,713 को पहुंची है सेहतयाब होने वालों की तादाद। 773 लोगों का इलाज चल रहा है। आज 4 लोगों के मरने से 103 को पहुंची है कोविड से जिले में अब मरने वालों की तादाद। और ख़बरों के लिए देखते रहिए आपका अपना bnewsnation.